हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं study and others activities channel. आज हम पढ़ेंगे रिमझिम बुक जो class 4 की हिंदी है। तो उसमें हम आज पार्ट पढ़ेंगे 13। पार्ट का नाम है हुदहुद। ठीक है बच्चों, और सेकंड पार्ट में हम इसके क्वेश्चन आंसर समझेंगे। अगर आपको इससे पिछले चैप्टर्स की वीडियो चाहिए तो आपको एक बार प्लेलिस्ट चेक करनी पड़ेगी। मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है हर चैप्टर की अलग अलग। तो चलिए हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हुदहुद को कलगी कैसे मिली। अब कलगी का मतलब समझिए, कलगी क्या होता है। हुदहुद क्या है, एक पक्षी है और कलगी इस चीज़ को कहते हैं, ठीक है ना। जो देखा होगा आपने मोर के और बुलबुल जैसी चिड़िया होती हैं तो उनके क्या ऊपर कलगी सी होती है, जैसे मुर्गी हो गया, मुर्गा हो गया, उनके ऊपर क्या है एक ऐसा सा ताज जैसा बना होता है, उसको कहते हैं कलगी। तो देखिए, एक बार सुलेमान नाम के बादशाह आकाश में उड़ने वाले अपने उड़न खटोले पर बैठे कहीं जा रहे थे। देखिए, आकाश मीन्स क्या होता है, आसमान, ठीक है ना। उड़न खटोला एक उनका वाहन होता है, उसके ऊपर बैठकर कहीं जा रहे थे। बड़ी गर्मी थी, धूप से वह परेशान हो रहे थे। आकाश में उड़ने वाले गिद्धों से उन्होंने कहा कि अपने पंखों से तुम लोग मेरे सिर पर छाया कर दो। उन्होंने क्या करा, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी, धूप भी बहुत हो रही थी, तो उन्होंने गिद्धों का झुंड देखा और उनसे कहा कि तुम अपने पंखों से मेरे सर पे क्या छाया कर दो, जिससे क्या है मुझे धूप नहीं लगी, ना ही मुझे गर्मी लगेगी। पर गिद्धों ने ऐसा करने से मना कर दिया। जो गिद्ध थे उन्होंने क्या कर दिया, मना कर दिया साफ साफ। उन्होंने बहाना बनाते हुए कहा, हम तो इतने छोटे छोटे हैं। गिद्धों ने क्या है बहाना बना दिया, हम तो इतने छोटे छोटे हैं, हमारी गर्दन पर पंख भी नहीं है। उन्होंने क्या कहा कि हमारी गर्दन पर पंख भी नहीं है। किसने कहा, गिद्धों ने कहा। हम छाया कैसे कर सकते हैं, उन्होंने फिर गिद्धों ने कहा हम कैसे छाया कर सकते हैं। सुलेमान आगे बढ़ गए। कुछ देर दूर जाने पर उनकी भेंट हुदहुदों के मुखिया से हुई। अब क्या है, हुदहुदों के मुखिया से हुई। ये क्या है, एक पक्षी है, ठीक है। सुलेमान ने उससे भी मदद मांगी। वह चतुर था, चतुर यानी कि चालाक था। उसने फौरन अपने दल के सभी हुदहुदों को इकट्ठा करके बादशाह सुलेमान के ऊपर छाया कर दी। सुलेमान बोले, मैंने गिद्धों से भी मदद मांगी थी, वे मेरी मदद कर सकते थे, पर उन्होंने मेरी मदद नहीं की। तुम गिद्धों से छोटे तो हो पर चतुर अधिक हो। तुम सबने मिलकर मेरी सहायता की है। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हारी कोई इच्छा पूरी करूँगा। बताओ तुम्हारी क्या इच्छा है? मुखिया ने कहा, महाराज, मैं अपने सभी साथियों से सलाह करने के बाद अपनी इच्छा बताऊंगा। मुखिया ने साथियों से सलाह करने के बाद कहा, महाराज, यह वरदान दीजिए कि हमारे सिर पर आज से सोने की कलगी निकल आए। देखिए, उन्होंने हुदहुदों ने क्या मांगा कि हमारे सर पे एक सोने की कलगी निकल आए। अब देखिए आगे क्या होता है। बादशाह हंसे और बोले, मुखिया, इसका फल क्या होगा, यह तुमने सोच लिया है? अब बादशाह ने कहा, इसका क्या फल होगा, क्या तुम्हें पता भी है, क्या तुमने सोच रखा है इस बारे में? मुखिया बोला, हाँ महाराज, मैंने खूब परामर्श करके यह वर मांगा है। सुलेमान ने प्रार्थना स्वीकार कर ली। सभी हुदहुदों के सिर पर सोने की कलगी निकल आई। लोगों ने सोने की कलगी को देखा तो वे हुदहुदों के पीछे पड़ गए। तीर से उन्हें मार मार कर सोना इकट्ठा करने लगे। अब देखिए, किसी के पास सोना आ जाएगा तो जाहिर सी बात है, जानवरों की तो कोई ज़िंदगी ही नहीं होती है, इंसान मार के उन्हें खा जाता है या फेंक देता है। और सोना सोना उनसे क्या है, ये सोने का ताज है, इसको निकाल ले रहे हैं, यानी कि कलगी है ये, और उनको मार के फेंक दे रहे हैं। हुदहुदों का वंश समाप्त होने पर आ गया। तभी मुखिया घबराकर बादशाह सुलेमान के पास पहुंचा और बोला, इस सोने की कलगी के कारण तो हमारा वंश ही समाप्त हो जाएगा। देखिए, राजा ने तभी ही पूछा था कि तुम्हें इसका परिणाम पता है, इसका फल क्या होने वाला है? तो मुखिया ने पहले बोला कि हाँ मुझे पता है, ठीक है। सुलेमान ने कहा, मैंने तो शुरू में ही तुम्हें चेतावनी दी थी। अब उनने तो पहले ही चेतावनी दी थी। खैर जाओ, आज से तुम्हारे सिर का ताज सोने का नहीं, सुंदर परों का हुआ करेगा। अब बादशाह ने क्या करा, सुंदर परों का ताज दे दिया उन्हें। और तभी से हुदहुदों के सिर पर परों का यह ताज कलगी शोभा पा रहा है। हुदहुद एक बहुत ही सुंदर पक्षी है, ये देखिए यहाँ पे दिखा रखा है, ठीक है। इसके शरीर का सबसे सुंदर भाग इसके सिर की कलगी होती है, ये वाले, इसको कहते हैं कलगी, ठीक है। वैसे तो यह इसे समेटे रहता है, पर जैसे ही किसी तरह की आवाज़ होती है यह चौकन्ना होकर परों को फैला लेता है। जैसे ही कोई उसको लगता है, आभास होता है कि कोई इन्हें मारने वाला है, वैसे ही वो परों को क्या कर लेता है, खोल लेता है। तब यह कलगी देखने में हूबहू किसी सुंदर पक पंखी जैसी लगने लगती है। इसी कलगी के बारे में तुमने अभी एक सुंदर कहानी भी पढ़ी है, जो अभी हमने पिछला पढ़ा। हुदहुद का सारा शरीर रंग बिरंगा और चटकीला होता है, पंख काले काले होते हैं। ठीक है, हुदहुद का रंग क्या है? रंग बिरंगा होता है और चटकीला होता है, पंख काले होते हैं, जिस पर मोटी सफ़ेद धारियाँ बनी होती हैं। देखिए यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, गर्दन का अगला हिस्सा बादामी रंग का होता है, ये चीज़, ठीक है। चोटी भी बादामी रंग की होती है, मगर उसके सिरे काले और सफ़ेद होते हैं। देखिए यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है बच्चों। दुम का भीतरी हिस्सा सफ़ेद और बाहरी हिस्सा काले रंग का होता है। ये देखिए, समझ में आ रहा है। चोंच पतली, लंबी तथा तीखी होती है। देखिए वहाँ पे चोंच भी दिखाई दे रही है आपको। इस चोंच से यह आसानी से जमीन के भीतर छिपे हुए कीड़े मकोड़ों को ढूंढ निकालता है। इसकी चोंच नाखून काटने वाली नहनी जैसे बहुत मिलती है और शायद इसलिए कहीं-कहीं इसे हजामीन चिड़िया के नाम से भी पुकारते हैं। हुदहुद हमारे देश के सभी भागों में पाए जाते हैं। तुमने इसे अपने घर के आसपास अपनी तीखी चोंच से जमीन खोदते हुए अवश्य देखा होगा। बोलते समय यह तीन बार हुप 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 सा कुछ कहता है, इसलिए इसे अंग्रेजी में हुप ऊ कहा जाता है। हिंदी में इसे हुदहुद कहते हैं। दूब में कीड़ा ढूंढने के लिए हमारे देश में कहीं-कहीं इसे बदबुआ भी कहते हैं और सुंदर कलगी की वजह से कुछ देशों में लोग इसे शाह सुलेमान कहकर पुकारते हैं। मादा हुदहुद तीन से दस तक अंडे देती है। जब तक बच्चे अंडे से बाहर नहीं निकल जाते वह अंडों पर बैठी रहती है, हटती नहीं। नर वहीं भोजन लाकर उसे खिला जाता है, पर दोनों में से कोई भी घोंसले की सफाई नहीं करता। संसार में विख्यात पक्षियों में से एक है यह हुदहुद। यह अपनी सुंदरता के लिए तो मशहूर है, पर इसे पालतू नहीं बनाया जा सकता और ना ही इसकी बोली में मिठास है। तो बच्चों, ये आपका हुदहुद चैप्टर कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट पार्ट में हम इसका क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना पड़ेगा, तभी आपको सेकंड पार्ट का नोटिफिकेशन आएगा। Thank you.